सब्सक्राइब करें हमारी यूटीब चैनल सूपर फास्ट नियूज को और साथ ही प्रेस करें बेल आइकन ताकि आप हमारी लेटेस वीडियो को देख सकें नमस्कार सूपर फास्ट नियूज में आपका स्वाधत है सांसत मनोस्तिवारी के सांसत प्रतिनिदी राम नरेश पराशर इन दिनो अरविंद केजरी वाल की नीतियों से खासे नाराज दिखाई देते हैं कि आए जानते हैं उनकी नाराजगी की वजह रहाए राम नेश पराशर जी आपका स्वाधत है लंशकार पराशर जी दिल्ली में बिजली पानी की समस्या बहुत चल वह इसके बारे में आप क्या कहिंए केजरी बाले दिल्ली में 59 सरकार चलाई थी साड़े चार साल दूसरे टन में होने जा रहे हैं जब वो मुख्यमंती बने थे तब उन्होंने बहुत सत्तर वाइदे ऐसे किये थे तो जनता के छूते हुए थे जनता ने पूरा समर्थन दिया उन्हों मुख्यमंती बनाया सत्तर वाइदों में एक भी आज तक बाइदा पूरा नहीं हुआ जो जनता का परमशिद्ध अधिकार है जैसे पानी है विजली है सुविदा है उन्हें से एक भी चीज जनता को भूया नहीं करा पाए परसों में टीवी पर देख रहा था समाचारों में के जिवाल जी कह रहे थे कि जब से आप पार्टी की सरकार दिली में आई हर्याना ने पानी देना कम कर दिया मैं दावे के साथ कहता हूं कि जो दिली का पानी है जो दिली में बरतवान समय में है यह दिली सरकार इसी पानी को सही रूप से सप्लाई करकर और अधिकारियों पे अपना कंट्रोल करे औ और जितने भी इसके टीटमेंट प्लांट है उनको रुटीन बद रख रखा हो और उन पे पाणी बने तो निष्चती दिली की जनता कम से कम पानी पीने के लिए परिशाल नहीं हो सकती पानी पीने के लिए दिली में मडर तक हो रहे हैं गलीयों में लाएन लगी है महला हैं पानी बनने जाती है, आपसमें जगड़ा हो जाता है, चाकू छूरी चल जाती है, और फिर दिल्ली के मुख्यपती दूसरों पर आरोफ करते हैं, दिल्ली की जनता की परेशामी को देखते हुए, उन्हें 100% अपनी जुम्लेदारी निपाते हुए दिल्ली से स्थीपा देज पराशर जी, दिल्ली में हो रही बिजली कटोटी के बारे में आप क्या कहेंगे? करता है, दो सरिंट से ज्यादा हो जाते हुए और जो दी आर्ची ने भी कहाता हुए, इस पर रेट बढानी की जरुरोत नहीं है, उनोंने मीटर रेंट भा दिय है, और विजली के बिल्ल पर ही काफी कहीं कोई चार्ज है, कहीं कोई चार्ज है, क Geesetz थी जो लेकर विजली की कीमत को लगाया जा तो बहुत ज्यादा होती है आम गरीब जंता परिशान है दिल्ली में विजली के कारण और वो मानि केजरीवाल को इसका जबाब देना चाहती है जी पराशर जी दिल्ली सरकार ने जो वृद्धावस्ता पिंशन बंद गर रखी है इस और हमारे सनातन धर्में भी कहा है कि जो घर में बुजूर गए उसे सुविदा जादा दी जाए दिल्ली सरकार का करता पर बंता है कि साट साल के बाद जो धाईजार रुपे पैंसिन बंती है उसको दी जाए जब से केजरीवाली मुख्य बंती बने हैं उन्होंने आणिस करता हूं इस मीडिया के मादम से कम से कम एद उन्होंने थोड़ी सी नियात जो दिली में बुजूर्ग है विजूर्द नपति है उन्हें घर में भाषकार कर रखा है बच्चे उन्हें सव्जानी देते उन्हें कम से कम धाई आँ रुपे जो उनका हक है जो सरकार सकती है उन्हें देना चालू करें अन्निथा भातिर निथा पार्ट के कारकाता इसके खिलाप आम दुलन करेंगे पराशर जी दिल्ली सरकार के शिक्षा निति है उसके बारे में क्या कहेंगे जैसे नौवी और दस्वी के छात्रों को जो फेल हो गए है उनको सरकारी स्कुलो में दिया जा रहा है इसके बारे में आप क्या कहेंगे जो सिच्छा का इस्थर दिल्ली सरकार का इतना गिर चुका है कि जो आम लोग हैं गरीब लोग हैं जो प्राइवेट में नहीं पढ़ा सकते उनके पास पैसा नहीं है सरकारी स्कुलों में एडिमिशन कराने के लिए कारते हैं कई दूर जा निसकते नजदी के स्कूल में अधिकारी उन लोगों को इतने परिशन कर रहे हैं के एडिशन नहीं करते थक्काद खाखाद खाखाद बच्छे घर बेट जाते हैं उनकी बच्चों की पढ़ाई मारी जा रही है और श्कूलों में एक एक कच्छा में लगमंग सो से उपर बच्चे हैं फो पढ़ाई का इस्तर टीचचर 45फ़ मिलते हैं कि मैं सोवचों का पूरा जो मैंने होंबर्ग दे रखा है वो जा चलू या दे दू या संबब होता है मैं मीडिया के माध्यम से के जी बाल जी को निवेदन करना चाहता हूं कि स्कूलों में स्पेस बढ़ाया जाए टीचरों की भरती की जाए नए कमरे बनाया जाए नए शुलों का निर्मार किया जाए तभी दिली की सचाकसदार हो सकता है निथा नहीं हो सकता है पराशर जी इन दिनों दिली सरकार में एक चर्चा चल रही है कि दिली सरकार महिलाओं को मेट्रों और बसों में फ्री यात्रा का स्विधा देने जा रही है इसके बारे में आप क्या कहें देखिए चुनाव मेजदीक है यह चुनावी सबुपा छोड़ा है के सीम साव ने यह कुछ भी नहीं कर पाएंगे और यह हो यह नहीं सकता जी जनता समझदार है जनता फ्री के चक्क नहीं पड़ती अभी 72000 का कॉंगरेस ने चुनावी सुड़ा ता उसे नकार दिया मोध जी को अपनाया दिली की जनता देश की संधा नियों दिकास चाहती है और स्था चाहती है और स्विधा चाहती है शच्चा चाहती है श्वाध चाहती है वह बोन इसके चकर मे आने वाली में जी प्राश्र जी आपका धन्यवाद हम फिर मिलेंगे नमस्कार